दोस्तों, आप लोगों के काफी दिनों से कमेंट आ रहे हैं कि UPS के बारे में बात नहीं करते हैं, आप UPS के बारे में बताइए, कोई Best UPS जो है सजेस्ट कर दीजिए। सो ये वीडियो बिल्कुल उसी के जवाब में होने वाली है। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे Best UPS कौन-कौन सा हो सकता है। अगर हम यूज की बात करें तो सभी को पता है कि UPS हम लोग क्यों यूज करते हैं। अचानक लाइट कटती है जिससे हमारा desktop computer ऑफ हो जाता है, तो ऑफ ना हो उसके लिए जो है हम UPS का इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली अगर डायरेक्ट जो है आपका कंप्यूटर सेट ऑफ होता है तो आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें बाधित होता है, उसको प्रॉपर शटडाउन नहीं कर पाते हैं, सेव नहीं कर पाते हैं, जैसे कि सभी लोगों को पता है, जिसकी वजह से आपका किया हुआ काम भी डिस्टर्ब हो जाता है। एक्चुअली आज के डेट में चूंकि सारे के सारे सॉफ्टवेयर रिकवरी लेकर के आ गए हैं कि अचानक अगर आपका PC बंद होता है, दोबारा स्टार्ट करते हैं तो रिकवरी ले लेते हैं, मैक्सिमम सॉफ्टवेयर्स में ऐसा आ गया है। लेकिन उसके बावजूद भी अगर डायरेक्ट अगर आपका PC ऑफ हो रहा है या फिर वोल्टेज का फ्लक्चुएशन ज्यादा है, बार-बार लाइट आ रही है जा रही है, तो कहीं ना कहीं आपके PC का लाइफ जो है वो जरूर प्रभावित होती है। काफी लोग कहते हैं कि UPS की कोई जरूरत नहीं होती है आज के रेट में, लेकिन मैं कहता हूं कि बिल्कुल भी जरूरी है। अगर लाइट की कंडीशन अगर आपके यहां सही नहीं है तो UPS हर हाल में जरूरी है। उसके अलावा बहुत लोगों का यह कहना है कि हमारे पास इन्वर्टर लगा हुआ है तो क्या फिर भी हमें UPS की जरूरत है? तो इस पर एक्चुअली मैं एक बिल्कुल सेपरेट वीडियो लेकर के आऊंगा, हो सकता है चैनल पर आ भी गई होगी, अगर नहीं आई होगी तो आने वाली होगी। उसमें हम लोग डिटेल्स में समझेंगे कि अगर आप इन्वर्टर लगाए हुए हैं तो क्या आपको UPS लगाने की फिर भी जरूरत है, अगर नहीं तो क्यों, और अगर जरूरत है तो क्यों। वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें भी बहुत सारे कंडीशंस आते हैं जिसके अंदर आपको UPS बिल्कुल भी लगाने की जरूरत है, कुछ कंडीशन में बिल्कुल भी लगाने की जरूरत नहीं है। उसके लिए हम सेपरेट वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि Best UPS आज के रेट में कौन सा हो सकता है। तो इसके बारे में डिटेल्स में समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें और प्लीज वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला भी बढ़ाते रहें। कमेंट करना ना भूलें कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि वीडियोज जो है वो सब आपके कमेंट पर ही आधारित रहती हैं, आपके कमेंट के हिसाब से ही आती हैं। आइए दोस्तों हम लोग समझते हैं। सबसे पहली बात, Best UPS की अगर हम बात करें तो यहां पर मैं सिर्फ दो ब्रांड को जो है रिकमेंड कर रहा हूं। दो ब्रांड इसलिए कि मैंने बहुत सारे ब्रांड को चेक किया हुआ है, टेस्ट किया हुआ है। बहुत सारे ब्रांड का मतलब यह है कम से कम 4 से 5 ब्रांड मैंने टेस्ट किया हुआ है, पर्सनली रख करके भी देखा हुआ है। लेकिन ये जो ब्रांड है ये बहुत ही बेहतर हमारे टेस्टिंग में उतरते रहे हैं और बहुत अच्छे से मैंने इनको टेस्ट किया हुआ है। इसीलिए मैं इस ब्रांड का जो है रिकमेंडेशन आपको दे रहा हूं कि ये ब्रांड जो है आप ले सकते हैं, थोड़े से सस्ते में भी और महंगे में भी। उसका रीजन की अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो रीजन है जो एक UPS में होना चाहिए वो है एवीआर का सही तरीके से काम करना। काफी सारे ब्रांड क्या करते हैं कि एवीआर जो है लिख तो देते हैं कि उनके जो UPS में एवीआर है, लेकिन वो प्रॉपर काम नहीं कर रहे होते हैं। एवीआर से हमारा मतलब ये है कि ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर ये बहुत बेहतर ढंग से काम करना चाहिए। रीजन क्या है, जिसमें एवीआर नहीं है उसमें क्या होता है कि मान लीजिए उसके अंदर अगर इनपुट वोल्टेज लिया हुआ है 180 से 260 वोल्ट या 250 वोल्ट, तो क्या होगा कि जैसे ही आपका इनपुट एसी वोल्टेज 180 वोल्ट से नीचे आएगा तो वो उसको कट करके बैटरी पे चला जाएगा। उसके अलावा 260 वोल्ट या 250 वोल्ट अगर ऊपर वाला वोल्टेज है उसका, उससे ऊपर अगर होता है तो उसको कट करके जो है बैटरी पे चला जाया करेगा। या फिर उसके अलावा बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो 190 से 250 या 240 वोल्ट आते हैं, 200 से लेकर के 240 वोल्ट आते हैं। इस तरीके के बहुत सारे अलग-अलग पैरामीटर्स होते हैं। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि अगर एवीआर उसके अंदर नहीं है तो आपकी बैटरी बार-बार ड्रेन होगी, बार-बार बैकअप जो है जाने का लाइट रहेगी। उस कंडीशन में जहां पर वोल्टेज फ्लक्चुएशन ज्यादा है, यानी कि वोल्टेज अप एंड डाउन ज्यादा होता रहता है, 150 वोल्ट से कभी 160 वोल्ट, कभी 150 वोल्ट, कभी 180 वोल्ट, कभी 160 वोल्ट, कभी 180 वोल्ट, कभी 200 वोल्ट, इस तरीके का जहां पर रहता है वहां पर साधारण जो UPS होते हैं वो काम नहीं करते हैं, क्योंकि वो बार-बार इनपुट एसी को डिस्कनेक्ट करके वो बैटरी पर जो है शिफ्ट हो जाया करने की प्रॉब्लम ये रहती है, जिससे UPS डिस्चार्ज होगा और उसके बाद बार-बार जो है आपको ये प्रॉब्लम करेगा। लेकिन एवीआर वाले में क्या होता है कि जैसे मान लीजिए जो जितने भी एवीआर वाले UPS हैं वो सब 140 वोल्ट से 300 वोल्ट या फिर जो है 130 वोल्ट से 300 वोल्ट या फिर 140 वोल्ट से 290 वोल्ट इस तरीके के आते हैं। इसमें क्या होता है कि इस बीच में जितना भी वोल्टेज का वेरिएशन है अगर वो हो रहा है तो वो ऑटोमेटिक वोल्टेज को रेगुलेट कर रहे होते हैं। आपको जो आउटपुट मिलेगा आपके PC को वो हमेशा 220 वोल्ट से 240 वोल्ट के बीच में मिलता है या 220 वोल्ट से लेकर के 250 वोल्ट के बीच में मिलता है। इनपुट भले ही आपका कुछ भी इधर उधर होता रहे, कहने का मतलब इसके अंदर इन्वर्टर विथ स्टेबलाइजर दोनों होता है एवीआर वाले UPS के अंदर। तो ये जो दो ब्रांड जिनको मैंने सेलेक्ट किया हुआ इनके अंदर ये बहुत अच्छे से काम करते हैं। इसके अंदर एक तो है Artis का और दूसरा जो है APC का। APC इस मामले में बहुत ही बेहतरीन काम करता है, इसका एवीआर बहुत अच्छा काम करता है। आप लगा करके रखिए, वोल्टेज कितना भी ऊपर नीचे होता रहे, जो इसका रेंज है वो मैनेज करके आपको हमेशा आउटपुट जो है एक स्थिर 220 वोल्ट से 240 वोल्ट तक का दे रहा होता है, जिससे इसकी बैटरी ड्रेन नहीं होती है, बैटरी जो है हमेशा चार्ज बनी रहती है और आपको एक स्टेबलाइजर वाला भी जो है आपको फंक्शन इसके अंदर मिल जाता है। इसीलिए ये UPS काफी बेहतर है। जिसके अंदर अगर हम Artis की बात करें तो 600 VA जो करीब करीब 300 से 350 वाट इस पर जो है लोड दे सकते हैं। ये सिंगल बैटरी के साथ में ये आता है, सेवन एच की बैटरी होती है 12 वोल्ट की, और ये जो है चौबीस सौ रुपए के आसपास, 2400 के आसपास अभी फिलहाल प्राइस है। ये प्राइस थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे होते रहते हैं। इसके अंदर आपको एक अच्छा सा एवीआर मिल जाता है, थोड़े से सस्ते में चाहिए तो आप Artis ले सकते हैं, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं है।
और इसी में डबल बैटरी का चाहिए तो डबल बैटरी के साथ एक और रीजन होता है, कहां पर यह लगता है कि अगर थोड़ा सा बैकअप ज्यादा चाहिए आपको तो उस कंडीशन में वन के का ले सकते हैं, यानी एक हज़ार वी का ले सकते हैं, करीब करीब 600 वाट के आसपास लोड दे सकते हैं, जिसके अंदर लोगों को दो PC एक साथ कनेक्ट करना है या फिर जो है कई सारे मॉनिटर्स हैं या फिर गेमिंग आप जो है PC रख रखे हैं, काफी हैवी मॉनिटर्स वगैरह है, हैवी PC वगैरह है, तो उस कंडीशन में जो है वन के बी का लगाते हैं तो थोड़ा सा बैकअप भी आपको मिल जाता है चीज़ों को सेव करने के लिए या फिर कोई काम कर रहे हैं उसको थोड़ा सा हैंडल करने के लिए आपको बैकअप भी मिल जाता है। तो वन के बी में करीब पाँच हज़ार बावन सौ रुपये के आसपास में मिल जाता है, जो कि ठीक ठाक है। इसका एवीआर और इन्वर्टर UPS दोनों ही बड़ा ही बेहतरीन ढंग से काम करता है। उसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया था एपीसी का, इस पर तो मैं बिल्कुल भी फिदा हूं, बहुत ही बेहतरीन इसके लुक्स के साथ में बहुत ही बेहतरीन इसके फीचर्स आते हैं। 145 वोल्ट से 290 वोल्ट तक ये बहुत ही बेहतरीन फंक्शन करता है। उसके बीच में कोई भी वोल्टेज वेरिएशन हो रहा है तो आपको आउटपुट हमेशा 220 से 240 वोल्ट के बीच में मिल रहा होता है, जिस पर अगर ये चल रहा है, अगर आउटपुट ये मिल रहा है तो आपके आउटपुट पर लगा हुआ आपका PC मॉनिटर्स चाहे जो भी चीजें हैं उसकी लाइफ जस्ट डबल बढ़ जाती है, इतना बेहतरीन होता है। इसीलिए अगर आप थोड़ा सा बेहतर लेना चाहते हैं तो आप एपीसी के साथ जा सकते हैं। इसका अगर हम 600 VA की बात करें जिस पर आप 360 वाट लोड दे सकते हैं, ये करीब तीन हज़ार बत्तीस सौ रुपए के आसपास में आता है। ये थोड़ा सा महंगा जरूर पड़ेगा, लेकिन वाकई में इसका फंक्शन बहुत ही बेहतरीन काम करता है, बहुत ही अच्छा ये वर्क करता है, बहुत ही सक्सेसफुल UPS के अंदर ये आता है एपीसी का। इसी के अंदर थोड़ा सा ऊपर जाते हैं, 1100 VA में अगर आप जाते हैं 660 वाट की जो है इस पर लोड दे सकते हैं, तो ये करीब सात हजार रुपए के आसपास में ये मिलेगा, जिस पर आप ड्यूल PC आप चला सकते हैं बिल्कुल बेहिचक होकर के आप, या फिर आप जो है स्टॉक ट्रेडिंग वगैरह का काम करते हैं, वहां पर मल्टीपल मॉनिटर्स अगर लगाए हुए हैं तो वहां पर भी जो है ये बहुत अच्छा काम कर सकता है। फिर सिंगल PC पर अगर आप इसको लेते हैं तो बैकअप आपको ज्यादा मिल जाएगा। इसी के अंदर और थोड़ा सा बैकअप चाहिए अगर, या फिर आपका लोड ज्यादा है, तीन PC के आसपास में अगर आपका लोड है या फिर मॉनिटर्स ज्यादा है, आपके पास इक्विपमेंट ज्यादा है, पंद्रह सौ वीए ले सकते हैं, जिस पर आठ सौ पैंसठ वाट की जो है लोड दे सकते हैं। और इसका प्राइस की अगर हम बात करें तो ये जो है पंद्रह हजार से लेकर के सत्रह हजार के बीच में वेरी कर रहा होता है। तो इस तरीके से इनका जो तीनों वेरिएंट है बहुत ही सक्सेसफुल वेरिएंट रहा है। तो कभी भी कोई भी UPS अगर आप ले रहे हैं तो उसका एवीआर सेक्शन बहुत बेहतर से काम करना चाहिए, नहीं तो आपके PC के लिए कोई खास बेनिफिट्स होने वाला नहीं है। हाँ, उन एरिया में चल सकता है जहां पर ट्रांसफार्मर के आसपास आपका घर है, वोल्टेज डाउन जो डाउनफॉल जो होता है ये बहुत कम आता है, एक फिक्स वोल्टेज 200 वोल्ट के आसपास या 220 वोल्ट 230 वोल्ट आता रहता है, तो वहां पर कोई सा भी UPS चला लीजिए, डायरेक्ट ही जाती है लाइट तो चली जाती है, लेकिन वोल्टेज का फ्लक्चुएशन ज्यादा नहीं है।
तो उस कंडीशन में कोई सा भी आपको UPS चल सकता है। लेकिन जहां पर वोल्टेज ड्रॉप आउट बहुत ज्यादा है, कम ज्यादा फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा है, वहां पर एक अच्छा UPS की जरूरत होती है जिसके अंदर से आर्टिस या फिर जो है एपीसी का आप ले सकते हैं। ये बिल्कुल हमारा टेस्टेड है, हम लोग भी यूज करते हैं, बहुत अच्छा काम करता है। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस टाइप की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो दोस्तों मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।